जय हिंद। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे ntpc के safe zone के बारे में। बेसिकली कुछ ऐसे जोन हैं जो अभी भी safe zone हैं और बहुत सारे जोन ऐसे हो चुके हैं जो एक तरीके से रेड जोन हो चुके हैं। अगर आपने उसमें फॉर्म भर दिया तो बहुत ही हाई कंपटीशन आपको देखने को मिलेगा। तो इस वीडियो में, इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। इस वीडियो में आपको बताया जाएगा कि जो है अभी भी कौन से ऐसे जोन हैं जो आपके लिए safe zone हो सकते हैं। सबसे पहले आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि सबसे पहला जोन है अहमदाबाद जोन। तो मैं आपको बता दूँ कि बेसिकली अहमदाबाद जोन में अभी भी बहुत ज़्यादा अधिक फॉर्म नहीं पड़े हैं। आप लोग जो है अहमदाबाद जोन से फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है। और इसमें पोस्ट भी आप लोग देख सकते हैं काफ़ी अच्छी है, 516 पोस्ट है। तो ना तो इसमें ज़्यादा अधिक पोस्ट है और ना ही इसमें कम पोस्ट है, इसीलिए जो है बहुत सारे स्टूडेंट इस पर ध्यान नहीं दे रहे हैं और यह थोड़ा यूपी एरिया से दूर भी है। तो अहमदाबाद जोन में अभी भी बहुत ही कम जो है फॉर्म पड़े हैं ग्रेजुएट लेवल में, तो आप लोग इसमें जो है फॉर्म डाल सकते हैं। अगला जो है आपका अजमेर जोन है। अजमेर जोन में बेसिकली 132 पोस्ट है और अभी जो है अजमेर इस वक्त आपके लिए safe zone होने वाला है। इसका कट ऑफ भी बहुत ही कम जाता है। आप लोग, अ, प्रीवियस ईयर का कट ऑफ भी देख सकते हैं। अगर आपको कट ऑफ के बारे में जानना है तो इस चैनल पर भी आपके लिए कट ऑफ अपलोड कर दिया जाएगा। और इस बार क्या कट ऑफ जाने वाला है यह जो है जब पूरा फॉर्म फिल हो जाएगा तो मैं आपको एक्सपेक्टेड कट ऑफ भी बता दूँगा। खास बात यह है कि इसमें जो है ट्रेन मैनेजर की पोस्ट जो है आप लोग देख सकते हैं अच्छी खासी है, 77 पोस्ट है। तो अगर आप लोग जो है ट्रेन मैनेजर को प्रेफरेंस देना चाहते हैं तो आप लोग अजमेर जोन से, अ, अजमेर जोन से जो है आप लोग फॉर्म भर सकते हैं। बात करते हैं बेंगलुरु जोन की। तो बेंगलुरु जोन में मैं आपको बता दूँ कि इसमें भी जो है अहमदाबाद की जगह बहुत ज़्यादा फॉर्म नहीं पड़े हैं। इसमें भी आप लोग जो है फॉर्म डाल सकते हैं। इसमें भी काफ़ी अच्छी पोस्ट है, आप लोग देख सकते हैं चार सौ छियानवे टोटल पोस्ट हैं। और इसमें जो है देखिए आप लोग ट्रेन मैनेजर की, ट्रेन मैनेजर की जो पोस्ट है दो सौ सैंतीस है और साथ ही साथ स्टेशन मास्टर की जो है एक सौ सोलह पोस्ट है। तो इसको भी जो है आप लोग ध्यान में रखेंगे और फॉर्म डालने से पहले एक बार इस चैनल पर चेक कर लेंगे कि बेंगलुरु जोन जो है अभी safe zone में है या फिर नहीं है। लेकिन फ़िलहाल जब यह वीडियो बन रही है तो बेंगलुरु जोन जो है अभी safe zone है, आप लोग इसमें जो है फॉर्म भर सकते हैं। बात करते हैं अगले जोन की। तो अगला जोन जो है आपका भोपाल जोन है। तो भोपाल जोन में बेसिकली जो ग्रेजुएट लेवल में फॉर्म है वह, अ, आपके अजमेर से अधिक पड़े हुए हैं। तो भोपाल जोन, अ, डालने से पहले आप लोग जो है अजमेर को प्रेफरेंस, प्रेफरेंस दे सकते हैं, यानी कि भोपाल की जगह आप लोग अजमेर में डाल सकते हैं। अजमेर और भोपाल में लगभग सेम फॉर्म पड़ रहे हैं क्योंकि इसमें वैकेंसी जो है आप लोग देख सकते हैं भोपाल में तो 155 है और मैंने आपको जैसा कि अजमेर में बताया आपने देखा कि इसमें भी लगभग जो है 132 आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। तो इसमें जो है वैकेंसी आसपास ही है और इसमें भी जो है बहुत सारे स्टूडेंट इसको नहीं देख पा रहे हैं और वो जो है ज़्यादा वैकेंसी की तरफ या तो जा रहे हैं या तो कम वैकेंसी की तरफ जा रहे हैं। तो अजमेर और भो-, भोपाल जो है इसमें से आप लोग जो है चूज कर लेंगे कि आपके लिए कौन सा बेस्ट होने वाला है। बात करते हैं भुवनेश्वर जोन की। तो मैं आपको बता दूँ कि इस वक्त जो है भुवनेश्वर जोन में गुड्स गार्ड मैनेजर की बहुत अधिक पोस्ट होने की वजह से इसमें जो है बहुत सारे छात्रों ने फॉर्म डाल दिया है, तो इसको जो है आप लोग ध्यान में रखेंगे। अगर आपको गुड्स ट्रेन मैनेजर की पोस्ट चाहिए तो बेसिकली इसमें आप लोग अच्छा होगा कि इसमें आप लोग अभी फॉर्म ना डालें, क्योंकि इसमें जो है ऑलरेडी बहुत सारे अभ्यर्थियों ने फॉर्म डाल दिया है, क्योंकि इसमें पोस्ट भी आप लोग देख सकते हैं काफ़ी अच्छी थी, सात सौ अंठावन टोटल पोस्ट थी। और ख़ास बात इसकी यह थी कि इसमें गुड्स ट्रेन मैनेजर की पोस्ट बहुत ज़्यादा थी। ठीक है, आप लोग इसमें एक चीज़ देखेंगे कि इसमें जो है स्टेशन मास्टर की पोस्ट ही नहीं है, तो स्टेशन मास्टर जिनको भी प्रेफरेंस में रखना होगा इसमें जो है फॉर्म नहीं डालेंगे, नहीं तो आपको जो है आपका जॉब ही नहीं लगेगा। मतलब स्टेशन मास्टर आप लोग नहीं बन पाएंगे। बाकी इसमें फिर जो प्रेफरेंस दिए रहेंगे इसमें जॉब लगने के चांसेस हैं, लेकिन फॉर्म इसमें बहुत ही अधिक पड़ चुके हैं क्योंकि इसमें जो है ट्रेन मैनेजर की पोस्ट बहुत ही ज़्यादा थी। बात करते हैं बिलासपुर जोन की, तो जो भी स्टूडेंट गोरखपुर रीजन से आते हैं, गोरखपुर एरिया से आते हैं, मैं आपको बताता हूँ कि उनके लिए सबसे जो है बेस्ट ऑप्शन बिलासपुर का है, क्योंकि बिलासपुर की दूरी भी बाकी जोन के कंपैरिजन में बहुत अधिक नहीं है। और इसमें पोस्ट भी आप लोग देखेंगे कि जो बाकी जोन है जो बहुत दूर दूर है उनसे अच्छी पोस्ट है। और बिलासपुर बिलासपुर में भी अभी बहुत से अधिक छात्रों का ध्यान इस पर गया नहीं है और कम ही फॉर्म इसमें भी पड़ रहे हैं। और इसकी खास बात यह है कि इसमें स्टेशन मास्टर और ट्रेन मैनेजर दोनों की काफ़ी अच्छी पोस्ट है। आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, यह दोनों जो है स्टेशन मास्टर की पोस्ट है। और यहाँ पर आप लोग देखेंगे तो 400 से अधिक जो है ट्रेन मैनेजर की पोस्ट है। तो यह काफ़ी आपके लिए अच्छा है। आप लोग जो है अगर स्टेशन मास्टर या फिर ट्रेन मैनेजर को प्रेफरेंस देना चाहते हैं तो इस जोन से फॉर्म भरें। और मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि जो भी गोरखपुर या फिर यहाँ पर पटना, बिहार, प्रयागराज इन सब क्षेत्र से आते हैं उनके लिए सबसे बेस्ट जो ऑप्शन है अभी के लिए बिलासपुर। बात करते हैं चंडीगढ़ की, तो चंडीगढ़ में जो है बेसिकली आप लोग देखेंगे तो इसमें जो है अगर आपको junior accountant assistant cum typist को प्रेफरेंस देना है तो इसको जो है आप लोग ज़रूर चूज करें, क्योंकि इसमें जो है स्टेशन मास्टर की थोड़ी सी कम पोस्ट है, ट्रेन मैनेजर की भी बहुत अधिक पोस्ट नहीं है। तो जिनको भी इन दोनों को प्रेफरेंस देना है वह इसको जो है चंडीगढ़ को जो है स्किप कर दे रहे हैं, इसमें फॉर्म नहीं डाल रहे हैं इस जोन से। तो आप लोग जो है इसको ध्यान में रखते हुए अगर आपको यह पोस्ट सबसे अच्छी लगती है तो आप लोग जो है चंडीगढ़ से फॉर्म डाल सकते हैं। और चंडीगढ़ में भी अभी भी मॉडरेट चल रहा है, फॉर्म जितने भी फिलअप हुए हैं बहुत ज़्यादा कंपटीशन नहीं है और बहुत कम भी कंपटीशन नहीं है, तो आप लोग इसको फॉर्म इसमें से जो है इस जोन से फॉर्म जो है डाल सकते हैं। बात करते हैं चेन्नई जोन का, तो जैसा कि मैंने आपको चंडीगढ़ का जोन बताया, सेम उसी प्रकार से चेन्नई के जोन में भी फॉर्म पड़ रहे हैं। और चेन्नई के जोन में भी यही खास बात है कि इसमें स्टेशन मास्टर और ट्रेन मैनेजर की पोस्ट कम है, आठ और नौ आप लोग देख सकते हैं, टोटल सत्रह पोस्ट है दोनों मिला के। जबकि इसमें जो है अकाउंट असिस्टेंट कम टाइपिस्ट की बहुत ही अच्छी पोस्ट आप लोग देख सकते हैं। तो अगर आपको इसको प्रेफरेंस देना है इस पोस्ट को, तो आप लोग देख सकते हैं कि इस या तो आप चंडीगढ़ से फॉर्म भर सकते हैं और या तो आप लोग चेन्नई से फॉर्म भर भर सकते हैं। ठीक है, और इसमें देखेंगे तो आप लोग यहाँ पर आ, Chief commercial cum ticket supervisor की भी काफ़ी अच्छी पोस्ट है, 155 पोस्ट इसमें है, तो इसमें भी आप लोग जो है फॉर्म भर सकते हैं। आप लोग कैटेगरी वाइज भी देख सकते हैं, ठीक ठाक पोस्ट हैं इसमें। तो इसमें खास बात यह है कि इसमें फॉर्म इसलिए ज़्यादा नहीं पड़ेंगे क्योंकि जिनको स्टेशन मास्टर और ट्रेन मैनेजर को ज़्यादा इनका फेवरेट जिनका भी जॉब है या फिर उनको प्रेफरेंस देना है तो वो लोग जो है चेन्नई से फॉर्म नहीं भरेंगे, ठीक है। तो यह आप लोग ध्यान में रख के चेन्नई से फॉर्म भर सकते हैं। चेन्नई भी अभी तक रेड जोन में नहीं है, तो आप लोग इसको भी ध्यान में रख के फॉर्म जो है भर सकते हैं और इसका कटाव भी ठीक ठाक जाता है, तो आप लोग उसको भी ध्यान में रखें। अब बात करते हैं अपने गोरखपुर की। तो गोरखपुर में मैं आपको बता दूं कि इस बार जो है, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि केवल एक सौ उनतीस पोस्ट ही हैं, लेकिन मैं आपको बता दूं कि जो भी स्टूडेंट जो है पहली बार फॉर्म भर रहे हैं और पहला अटैम्प्ट देंगे, तो इतने कम फॉर्म में आप लोग जो है फॉर्म भर के आपका कोई फ़ायदा होने वाला नहीं है, क्योंकि गोरखपुर से भी कम फॉर्म नहीं पड़ने वाले हैं। इसमें मैं आपको बता दूं कि पैंतालीस सौ से पचासी सौ के बीच में लगभग फॉर्म अभी इस वक्त जो है लगभग पड़ चुके हैं, ठीक है। और इसके बाद भी फॉर्म पड़ेंगे, कितने पड़ेंगे यह अंदाज़ा भी नहीं है, और हो सकता है कि इसमें भी जो है कंपटीशन आपको बहुत अधिक देखने को मिले। और अगर वैकेंसी इंक्रीज होती है तब तो ठीक है, नहीं तो इसमें भी जो है बहुत ही हाई कंपटीशन होने वाला है, क्योंकि जो है गोरखपुर के आसपास के जितने भी क्षेत्र के स्टूडेंट हैं गोरखपुर को जो है प्रेफरेंस देंगे, जिससे जो है यहाँ पर जो है आपका कटाव भी हाई जा सकता है। लेकिन इसमें आप लोग देखेंगे तो एक चीज़ आपको नोटिस करने को मिलेगा, इसमें जो है स्टेशन मास्टर की एक भी पोस्ट नहीं है, तो यह आप लोग ध्यान में रखते हुए इसमें फॉर्म भरेंगे। अगर आपको स्टेशन मास्टर की पोस्ट चाहिए तो गोरखपुर से बिल्कुल भी फॉर्म ना भरें, क्योंकि जीरो पोस्ट है यहाँ पर और आपको स्टेशन मास्टर की पोस्ट नहीं मिल पाएगी, ठीक है। इसमें जो है आप लोग देखेंगे तो सबसे ज़्यादा जो है ट्रेन मैनेजर की इकसठ पोस्ट है और कमर्शियल कम टिकट सुपरवाइजर की जो है फिफ्टी नाइन पोस्ट है। तो इसको आप लोग ध्यान में रखते हुए ही यहाँ पे फॉर्म भरें। और वैसे भी यहाँ पे जो है कट ऑफ जो है ठीक ठाक जाने वाला है, तो उसको भी आप लोग ध्यान में रखें। अब बात करते हैं गुवाहाटी जोन की। तो मैं आपको बता दूं कि गुवाहाटी जो है पिछले वर्ष जो है अच्छा जोन था, लेकिन यूट्यूबर्स ने इसका जो कट ऑफ बता के इसका एनालिसिस करा के इतना ज़्यादा इसको रेड जोन करा दिया है कि गुवाहाटी में बहुत ही अधिक फॉर्म पड़ चुके हैं। और अगर आप लोग गुवाहाटी में फॉर्म डालेंगे तो आपको बहुत ही हाई कंपटीशन देखने को मिलेगा, क्योंकि इसमें जो है पाँच सौ सोलह पोस्ट तो था ही, लेकिन इसका कट ऑफ दिखा दिखा के इसको इतना अधिक रेड जोन घोषित कर दिया गया है, रेड जोन बना दिया गया है कि आप लोग अंदाज़ा नहीं लगा सकते हैं। और जिसको भी जो भी यूट्यूब वीडियो आप लोग देखेंगे तो आपको वहाँ पर दिखाया जाएगा कि बहुत सारे जो स्टूडेंट हैं गुवाहाटी को चूज करेंगे, क्योंकि सभी वीडियो में लगभग जो है गुवाहाटी को सेफ जोन बताया गया है, लेकिन उसी की वजह से बहुत सारे छात्रों ने यहाँ पर फॉर्म भी डाल दिया है। साथ ही साथ आप लोग देखेंगे स्टेशन मास्टर की बहुत अधिक पोस्ट होने के नाते इसमें बहुत से अधिक फॉर्म भी पड़े हैं, क्योंकि स्टेशन मास्टर बहुत लोगों की प्रेफरेंस होती है, इसीलिए जो है यहाँ पर बहुत अधिक फॉर्म पड़ चुके हैं। तो मैं आपको सजेस्ट यही करूँगा कि आप लोग गुवाहाटी को जो है स्किप कर दें, क्योंकि इसमें जो है बहुत ही अधिक कंपटीशन है और ऐसा भी हो सकता है कि इसका जो कट ऑफ है वह पचहत्तर के पार भी जाए।
बात करते हैं जम्मू श्रीनगर जोन की, तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि इसमें जो है टोटल 145 पोस्ट हैं और पिछली बार इसका कट ऑफ जो है ठीक ठाक गया था। बहुत सारे छात्रों ने सोचा था कि इस जोन से कोई फॉर्म नहीं भरेगा, तो बहुत सारे छात्रों ने इस जोन से भी फॉर्म भर दिया था, जिससे कंपटीशन होने के वजह से जो है इसका कट ऑफ भी अच्छा गया था और उसको देखते हुए जो है इस बार भी अच्छे फॉर्म इसमें जम्मू और श्रीनगर वाले जोन में पड़ेंगे। तो आप लोग इसको भी चूज कर सकते हैं। हालांकि इससे बेटर बेटर आपके लिए ऑप्शंस जो हैं अवेलेबल हैं, तो आप लोग इसको स्किप भी कर सकते हैं।
अब बात करते हैं
हैं जिसमें जो है सबसे ज़्यादा वैकेंसी है कोलकाता जोन की। तो कोलकाता जोन में आप लोग देखेंगे जैसा कि इसमें वैकेंसी है वैसा इसमें फॉर्म भी पड़ा है। इसमें जो है बीस हज़ार से अधिक फॉर्म जो है लगभग पड़ चुके हैं, ठीक है। और कोलकाता जोन में आप लोग देखेंगे तो, तो हर एक पोस्ट जो भी है उसमें बहुत ही अधिक वैकेंसी है। जैसे कि आप लोग देखेंगे तो कमर्शियल कम टिकट सुपरवाइजर वाले पोस्ट में देखेंगे आप लोग 500 से अधिक पोस्ट है। स्टेशन मास्टर में आप लोग देखेंगे तो इसमें जो है साठ से अधिक पोस्ट हैं। साथ ही साथ ट्रेन मैनेजर में आप लोग देखेंगे तो इसमें जो है 200 से अधिक पोस्ट आपको मिलेगा, ठीक है। तो इसमें जो है सबसे ज़्यादा पोस्ट आप लोग देख सकते हैं कमर्शियल कम टिकट सुपरवाइजर की है, जो कि 400 से अधिक है। और उसके बाद आप लोग देखेंगे तो account assistant cum typist junior account जो है आ, उनका भी जो है दो सौ चौरासी पोस्ट यहाँ पे दिया गया है। दो सौ चौरासी से भी अधिक है, यहाँ पे एक सौ चौवालीस ई आर रीजन में भी है। तो जिस प्रकार से इसमें जो है पोस्ट हैं उसी प्रकार से इसमें फॉर्म पड़ रहे हैं। हालांकि अगर इसमें वैकेंसी इंक्रीज होती है तो कंपटीशन जो है सभी जोन के इक्वली इसमें भी हो जाएगा, क्योंकि जो है जिसमें पोस्ट ज़्यादा रहेगा और उसी हिसाब से आपका कट ऑफ भी बनेगा। मान लीजिए सौ पोस्ट पे आपके जो है दस हज़ार रहा है और यहाँ पे एक हज़ार पोस्ट पे आपके एक लाख अभ्यर्थियों ने फॉर्म भरा है, तो यह जो है आपका लगभग बराबर का जो है कंपटीशन हो जाता है और कट ऑफ भी लगभग सेम बनेगा, क्योंकि जितना ज़्यादा पोस्ट रहेगा उतना ही कम आपका कट ऑफ बनेगा।
अभ्यर्थियों ने फॉर्म भरा।
तो ऐसा नहीं है कि कोलकाता की कोलकाता जोन की कट ऑफ जो है बहुत ही हाई जा सकती है, ऐसा नहीं है। जिस प्रकार से इसमें फॉर्म पड़ रहे हैं उसी प्रकार से इसमें वैकेंसी भी है और अगर वैकेंसी इंक्रीज होती है, जिसके बहुत ही अधिक चांस है वैकेंसी इंक्रीज होने के, बहुत ही अधिक चांस है, तो अगर वैकेंसी इंक्रीज होती है तो इसमें जो है कंपटीशन उतना नहीं होने वाला है। हालांकि मैं आपको सजेस्ट नहीं करूंगा कि आप लोग यहाँ से फॉर्म डालें, लेकिन फिर भी आप लोग इस फैक्टर को नोटिस ज़रूर करेंगे कि वैकेंसी इंक्रीज होने पर यहाँ का जो कंपटीशन है वह नॉर्मल हो जाएगा, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट को यह पता है कि कोलकाता जोन में कंपटीशन बढ़ रहा है, तो यहाँ पे आप अब जो है फॉर्म जो है बहुत ही कम पड़ेंगे और उसी में उसी का जो फ़ायदा है वहाँ के छात्रों को मिल सकता है जिन्होंने उस जोन से फॉर्म भरा है। अब बात करते हैं मालदा की। तो मालदा जोन में पिछली बार बहुत ही अच्छा कट ऑफ इसका बना था।
थोड़ा सा हाई बन गया था। इसमें पोस्ट इस बार एक सौ अंठानवे हैं। तो कट ऑफ हाई देखने की वजह से बहुत सारे छात्रों ने इसमें जो है फॉर्म ही नहीं भरा है। तो आप लोग इसको देख लेंगे एक बार, क्योंकि इसमें ट्रेन मैनेजर की अच्छी पोस्ट है, ठीक है। आप लोग देख सकते हैं 120 पोस्ट है, तो इसमें भी आप लोग फॉर्म भर सकते हैं अगर आपको ट्रेन मैनेजर को प्रेफरेंस देना है। हालांकि स्टेशन मैनेजर के भी 24 पोस्ट हैं और कमर्शियल कम टिकट सुपरवाइजर के भी 36 पोस्ट हैं। इसमें भी आप लोग फॉर्म भर सकते हैं, क्योंकि पिछली बार कट ऑफ ज़्यादा होने के वजह से इसमें जो है फॉर्म ही नहीं पड़ रहे हैं, तो इसका जो है आप लोग फ़ायदा उठा सकते हैं। और मालदा में जो है, मालदा जोन से आप लोग फॉर्म भर सकते हैं।
अब बात करते हैं मुंबई की। तो मुंबई में भी आप लोग जैसा कि जानते हैं कि 827 पोस्ट है, बहुत ही अधिक इसमें भी पोस्ट है। इसमें भी जैसा कि आप लोग जानते हैं कि जो भी मुंबई के आसपास वाले क्षेत्र हैं या फिर बहुत सारे स्टूडेंट अपने एरिया के भी गोरखपुर, पटना, बिहार और आपके प्रयागराज, इधर से भी बहुत सारे छात्र मुंबई जोन को सिलेक्ट करते हैं, क्योंकि इसमें पोस्ट भी अच्छी अच्छी खासी दी गई है और एरिया भी बहुत ही अच्छा है। और यहाँ पर जो है जिसका भी जॉब लगता है उसके लिए काफ़ी जो है सुविधा होती है, तो बहुत सारे छात्र यहाँ से ही फॉर्म भरते हैं। और इसमें आप लोग देखेंगे तो ट्रेन मैनेजर की और स्टेशन मास्टर की काफ़ी अच्छी पोस्ट हैं, तो इसमें बहुत से अधिक फॉर्म पढ़ भी चुके हैं मुंबई जोन में। जैसा कि कोलकाता में पढ़ रहे हैं उसी प्रकार से मुंबई जोन में भी फॉर्म पढ़ रहे हैं। और इसमें भी अगर वैकेंसी इंक्रीज होती है, जिसके बहुत ही अधिक चांस हैं, तो इसमें भी कंपटीशन जो है लगभग सभी जोन के बराबर ही होने वाला है। तो अगर आपको मुंबई पसंद है, मुंबई जोन से आप लोग फॉर्म भरना चाहते हैं तो आप लोग बिल्कुल भर सकते हैं। इसमें भी वैकेंसी जो है अच्छी खासी है, तो कट ऑफ उसी के अकॉर्डिंग जो है कट ऑफ भी आपका तय किया जाएगा। अगला जोन आपका मुजफ्फरपुर और प्रयागराज है। मैं आपको बता दूं कि प्रयागराज में पिछली बार बहुत ही हाई कट ऑफ किया था, इस बार भी हाई कट ऑफ जाने के चांसेस हैं। मुजफ्फरपुर जो है आपके लिए थोड़ा सा अच्छा हो सकता है, लेकिन इसमें वैकेंसी बहुत ही कम है। आप लोग देखेंगे तो टोटल 12 ही वैकेंसी है, जिसमें केवल दो ही पोस्ट की वैकेंसी है, ठीक है। ना ही स्टेशन मास्टर है, ना ही ट्रेन मैनेजर की पोस्ट है, तो इसको आप लोग ध्यान में रखेंगे। हालांकि इसको आप लोग स्किप ही कर दीजिए तो अच्छा है, क्योंकि 12 ही पोस्ट है, तो 12 पोस्ट में कोई भरने का फ़ायदा नहीं है। हाँ, अगर आप लोग कॉन्फिडेंट हैं कि हम जो है अच्छा कर पाएंगे तो आप लोग इससे फॉर्म डाल सकते हैं, क्योंकि इससे जो है कोई फॉर्म नहीं भर रहा है, तो इसका आपको फ़ायदा मिल सकता है। और वैकेंसी इंक्रीज होती है तो आपका जो है और भी चांसेस हो जाएंगे आपके सिलेक्शन के। साथ ही साथ प्रयागराज में जो जो है गोरखपुर से अधिक पोस्ट हैं, टोटल दो सौ सत्ताईस पोस्ट हैं। तो जो भी स्टूडेंट गोरखपुर, प्रयागराज इन सब एरिया से आते हैं, वह इसी में या तो प्रयागराज में कोई डालेगा या तो गोरखपुर में, ठीक है, यहीं आसपास में ही डालते हैं। बहुत सारे छात्र ऐसे हैं और मैक्सिमम छात्र तो जो मैंने आपको ऊपर अच्छी अच्छी जगह बताई, अच्छा अच्छा जोन बताया, उसमें फॉर्म डालते हैं। लेकिन प्रयागराज में कितना भी आप लोग कर लें, इसका जो कट ऑफ है वह हाई ही रहेगा, क्योंकि इसमें जो है आप लोग देखेंगे ट्रेन मैनेजर की 102 पोस्ट है, ठीक है। और साथ ही साथ इसमें आप लोग देखेंगे गोरखपुर की तरह ही इसमें बेसिकली स्टेशन मास्टर की पोस्ट ही नहीं है, तो स्टेशन मास्टर जि, जिसको डालना रहेगा वह यहाँ से फॉर्म नहीं भरेगा। फिर भी प्रयागराज की जो कट ऑफ है वह हाई जाती है। मैं आपको एक बार फिर से बता देता हूँ,
ठीक है। फिर भी अगर आप लोग चाहें तो अगर आपका पसंदीदा जोन प्रयागराज है तो आप लोग फॉर्म डाल सकते हैं और ट्रेन मैनेजर की काफ़ी अच्छी इसमें। अगला जोन है आपका पटना और साथ ही साथ रांची।
पोस्ट हैं।
तो मैं आपको बता दूँ कि बेसिकली जो पटना जोन है इसका भी कट ऑफ पिछली बार हाई गया था और इसमें टोटल जो है एक सौ ग्यारह पोस्ट हैं। गोरखपुर की ही तरह इसमें भी कम ही पोस्ट हैं और इसमें आप लोग देखेंगे तो इसमें भी स्टेशन मास्टर की पोस्ट ही नहीं है, ठीक है। तो अगर आपको स्टेशन मास्टर ही चूज करना है तो आप लोग पटना को स्किप करके आप लोग रांची जोन से फॉर्म भर सकते हैं। इसमें आप लोग देखेंगे तो स्टेशन मास्टर की तो कम ही पोस्ट है, लेकिन ट्रेन मैनेजर की 232 पोस्ट इसमें दी गई हैं। तो यहाँ से आप लोग रांची से भी फॉर्म भर सकते हैं और रांची में इस वक्त जो है यह लगभग सेफ जोन है क्योंकि इसमें बहुत अधिक फॉर्म नहीं पड़े हैं, तो आप लोग रांची से फॉर्म डाल सकते हैं। अगर आप लोग पिछली बार का कट ऑफ देख के फॉर्म भरेंगे तो ये आपके लिए बिल्कुल गलत साबित हो, हो सकता है, क्योंकि आपकी तरह जो है जितने भी स्टूडेंट फॉर्म डाल रहे हैं वह पिछली बार का कट ऑफ ही देख के फॉर्म डालेंगे। और ऐसा भी हो सकता है कि जिसमें पिछली बार बहुत ही हाई कट ऑफ बना था, इस बार जो है उसका कट ऑफ नीचे जा सकता है, क्योंकि वहाँ से जो है सभी स्टूडेंट फॉर्म डाल ही नहीं रहे हैं पिछला कट ऑफ देख देखने के बाद। तो आप लोग जो है उसका फ़ायदा उठा के रांची जोन से फॉर्म डाल सकते हैं। पटना जोन को मैं आपको यही सजेस्ट करूँगा कि आप लोग जो है स्किप कर सकते हैं। अगर आपकी तैयारी बहुत ही अधिक अधिक अच्छी है तो आप लोग जो है पटना से फॉर्म भर सकते हैं और अगर आप लोग पटना के ही रहने वाले हैं तो आप लोग फॉर्म जो है पटना से भर सकते हैं, ठीक है। हालांकि कट ऑफ इसका जो है ठीक ठाक जाएगा तो उसको भी आप लोग ध्यान में रखेंगे। बात करते हैं सिकंदराबाद की, तो सिकंदराबाद जो है पिछली बार बहुत ही अधिक बच्चों ने चूज किया था, इस बार जो है आप लोग देख सकते हैं वैकेंसी ठीक ठाक है। इसमें जो है ना ही अधिक फॉर्म पड़ेंगे और ना ही कम कम फॉर्म पड़ेंगे, लगभग जो है इसमें मॉडरेट रहने वाला है कंपटीशन। तो इसको आप लोग चूज कर सकते हैं। यह आपके लिए बाकी कुछ जोन से तो अच्छा ही है, जैसे कि आपका पटना हो गया, प्रयागराज, गोरखपुर, इन सबसे तो काफ़ी अच्छा आपको पड़ेगा, ठीक है। हालांकि यह भी है कि सिकंदराबाद में बहुत से अधिक छात्र इसको चूज कर सकते हैं, चूज करेंगे, क्योंकि अभी तक सिकंदराबाद safe zone ही है, इसमें ज़्यादा फॉर्म पड़े नहीं हैं। लेकिन जो है इसमें ट्रेन मैनेजर की अच्छी पोस्ट होने की वजह से और साथ ही साथ junior account assistant cum typist की अच्छी पोस्ट होने की वजह से इसमें फॉर्म पड़ सकते हैं, तो इसको भी आप लोग ध्यान में रखेंगे। लेकिन सिकंदराबाद आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। अगला जोन है आपका सिलीगुड़ी और साथ ही साथ तिरुवनंतपुरम। तो इसमें मैं आपको बता दूं कि तिरुवनंतपुरम में यहाँ यह नहीं है, यह तो टोटल है। तिरुवनंतपुरम में टोटल एक सौ चौहत्तर सीट्स हैं और इसमें जो है पिछली बार बहुत ही कम कट ऑफ गया था, इस वजह से इसमें बहुत से अधिक छात्र फॉर्म डाल रहे हैं। हालांकि ऐसा नहीं है कि पिछली बार कम कट ऑफ गया था तो इस बार भी जाएगा, क्योंकि कट ऑफ देख के इतने ज़्यादा अधिक इसमें फॉर्म डालेंगे कि इसका जो है कट ऑफ इस बार हाई चला जाएगा। और पोस्ट भी इतनी ज़्यादा नहीं है कि इसका कट ऑफ कम ही जाए। स्टेशन मास्टर की पोस्ट पैंसठ है और ट्रेन मैनेजर की पोस्ट बावन है, तो इतना भी ज़्यादा पोस्ट नहीं है कि इसका जो कट ऑफ है नीचे जाएगा पिछली बार की तरह, तो इसको भी आप लोग ध्यान में रखेंगे।
और
जो तिरुवनंतपुरम है यह काफ़ी यहाँ से यूपी बिहार से दूर है, तो बहुत से स्टूडेंट इसको यह सोच के फॉर्म डाल रहे हैं कि इसमें कंपटीशन कम होगा और छात्र इसमें जो है कम फॉर्म डालेंगे। ऐसा नहीं है, सभी लोग कट ऑफ का देख रहे हैं, एनालिसिस देख रहे हैं और तिरुवनंतपुरम में भी भर भर के फॉर्म पड़ेंगे, ठीक है। तो आप लोग इसको जो है इसको जो है स्किप कर सकते हैं, क्योंकि इसमें पिछली बार इतना कम कट ऑफ गया था कि इसमें बहुत से अधिक छात्र इसमें फॉर्म डालेंगे, ठीक है। हालांकि पोस्ट अगर इसमें बढ़ जाती हैं तो पिछली बार की तरह कम कट ऑफ जा सकता है, लेकिन यह आप यह जो है आपको पहले से पता नहीं है कि कितनी पोस्ट बढ़ेंगी और बढ़ेंगी भी कि नहीं बढ़ेंगी, ठीक है। अब बात करते हैं सिलीगुड़ी की। तो सिलीगुड़ी में जो है चालीस पोस्ट हैं। इसमें आप लोग जो है जो इसके आसपास वाले छात्र हैं वही छात्र इसमें फॉर्म डालें, क्योंकि आप लोग देखेंगे स्टेशन मास्टर की छः पोस्ट है, किसी कैटेगरी में एक है तो किसी में जीरो है। एफ टी वालों के लिए जीरो पोस्ट है, तो एफ टी वाले अगर फॉर्म डालते भी हैं तो स्टेशन मास्टर की पोस्ट उनको नहीं मिल पाएगी। एफ सी में एक पोस्ट है, अनरिजर्व में जो है दो पोस्ट है, तो इसको भी आप लोग ध्यान में रखेंगे। और सीनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट का अगर आप लोग प्रेफरेंस देते हैं तो केवल अनरिजर्व की दो पोस्ट है, बाकी और किसी की पोस्ट ही नहीं है, तो इसमें कोई फ़ायदा नहीं है फॉर्म डाल के, तो इसको भी आप लोग ध्यान में रखें। तो बेसिकली जो है ntpc ग्रेजुएट लेवल पे यही आपका सभी जोन था।
रखेंगे।
मैंने मैंने आपको पूरा एनालिसिस करके बता दिया कि आपके लिए इस इस वक्त जो है कौन सा जोन अच्छा होने वाला है। आप लोग उसको ध्यान में रख के जो है आप फॉर्म डालेंगे और साथ ही साथ लेटेस्ट अपडेट आप लोग देखते रहेंगे, ठीक है। डेली जो है कितने फॉर्म पढ़ रहे हैं इस पर मैं जो है वीडियो बनाने की कोशिश करूंगा। जो भी डाटा अवेलेबल है उसको उठा के मैं आपको बताने का प्रयास करूंगा, ताकि आप लोग जो है लास्ट में जाते जाते अच्छा जोन जो है चूज कर पाएँ। अगर आप लोग अभी भी फॉर्म नहीं डालना चाहते हैं तो थोड़ा सा और इंतज़ार कर सकते हैं, और पूरा जो है मैं डाटा इकट्ठा करके मैं आपको वीडियो के माध्यम से बता दूंगा कि आपका जो भी जोन है जिसमें भी आप लोग फॉर्म डालना चाहते हैं उसमें कितने अभी तक फॉर्म पड़े हैं और जो है कितना उसका कट ऑफ जा सकता है। तो इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको इंटर लेवल वाला एनालिसिस चाहिए तो आप लोग कमेंट में बता सकते हैं। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much.